नमस्कार, आप देख रहे हैं himanshi news, मैं आपके साथ मिथुन कुमार शर्मा। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जानकर आपको पैरे तले जमीन खिसक जाएगी। यह कोई अनोखी बात तो नहीं, बल्कि बहुत बड़ी अनोखी बात इसे आप कह सकते हैं। स्क्रीन पर चलता हुआ वीडियो देखकर आपको लग रहा होगा कि यह क्या चीज़ का वीडियो है। हालांकि आपके कानों तक इससे पहले ही खबर पहुंची होगी, लेकिन आज मैं इसके बारे में विस्तार से आपको बताने का प्रयास करेंगे। जी हां, आपको आगे चलकर बताने का प्रयास कर रहे हैं कि स्क्रीन पर जो वीडियो चलता आप देख रहे हैं, यह वीडियो सही है, बिल्कुल सही है और ये मोबाइल फ़ोन से हकीकत में लिया हुआ वीडियो स्क्रीन पर चल रही है। आपको यह बताते चले कि मुजफ्फरपुर जिला के sakra प्रखंड अंतर्गत लोहरगामा चौक पर स्थित 40 से 50 वर्षों पूर्व एक पीपल का पेड़ है। जी हाँ, वही पीपल के पेड़ के सामने लगभग 30 से 35 वर्ष पहले से लगातार पूजा पाठ लक्ष्मी माता का किया जा रहा था। लोगों को कहना है कि लगभग एक दो वर्ष पूर्व से यह पूजा नहीं होने के कारण ऐसा चमत्कार देखने को ग्रामीणों को मिला है। हालांकि ये घटना या एवं यह सच्चाई लगभग साढ़े ग्यारह बारह बजे रात के बाद की है, जो जैसे ही एक से दो लोग बाहर टहलने के लिए निकलते हैं तो देखते हैं कि पूरा में जगमगाता हुआ यह पुल कमल का पीपल के पेड़ पर आखिर कोई फेंक दिया है या कोई पीपल ए, kamal ka phul लगा दिया गया है। लेकिन जब धीरे धीरे वहाँ पे भीड़ जुटने लगी तो सभी मोबाइल वाले के फ्लैश जला तो देखा गया कि आखिर पीपल के डाढ़ में kamal ka phul कैसे खिल सकता है। यह वीडियो सच्चाई है और यह सच्चाई को मैंने भी छानबीन करने का कोशिश किया तो बता, पता चला कि यह इसमें हंड्रेड टेन परसेंट सच्चाई है। बहुत सारे तांत्रिक एवं आचार्य के माध्यम से पता लगाई गई कि आखिर में यह फूल खिली तो खिली कैसे है। इसका जवाब न कोई अभी तक कोई तांत्रिक और न कोई पंडित दे पाए हैं। हालांकि यह घटना नहीं, इस पर सोचने की विषय है कि आखिर के पीपल के पेड़ में कमल का फूल खिली तो खिली कैसे। ये आप लोग भी जानकर हैरान हो गए होंगे कि ऐसी आज तक मैंने तो नहीं सुना, और ऐसे सुन सुन सुनते भी हैं तो फेक होता है, लेकिन ये हकीकत बात है और हमारी News कभी भी फेक News नहीं चलाती है। इस पर भी आपको विश्वास कर लेना चाहिए कि यह News जो बन रही है वो हकीकत है।
आपको ये भी आगे बताते चले कि लोगों को आशंका है कि लक्ष्मी पूजन नहीं होने के कारण यहाँ पे ये चमत्कार देखने को मिली है और सभी ग्रामीण आपस में बतिया रहे थे कि इस बार लक्ष्मी पूजा होना बहुत ही अति आवश्यक होगी हमारे गांव एवं हमारे पंचायतों के लिए। कई ऐसे लोगों से मैंने बात की, आवाज़ साफ नहीं मिलने के कारण आपको स्क्रीन पर तो मैं नहीं चला सकता हूं, लेकिन ये आपको विश्वास दिलाता हूं कि अगर आपके पास ऐसी चमत्कार देखना है तो sakra प्रखंड के लोहरगामा चौक पर स्थित या पीपल के पेड़ के सामने जाकर आप अपना ये चमत्कार देख सकते हैं। देखने के बाद आपको लगेगा कि ये चमत्कार आखिर हमारे bihar में ऐसे ऐसे कई चमत्कार तो हो चुकी है, लेकिन हमारे प्रखंड में ऐसा चमत्कार होगी इसका किसी को गारंटी नहीं था। वीडियो में आपको काफ़ी अच्छा देखने से अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगी है और यह खबर को और मेंबर तक आप पहुंचाना चाहते हैं तो कृपया इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शेयर इस इसलिए करने के लिए हम बोल रहे हैं कि वैसे कई व्यक्ति हमारे और आपके पास आते होंगे जिन्हों जिनके माध्यम से कहा जाता है कि ऐसा कोई चमत्कार नहीं है जो चमत्कार दिखा दे, लेकिन यहाँ पे कहा जाता है कि लक्ष्मी माता ने एक ऐसा चमत्कार दिखा दिया जो लोगों को सोचने पर तो मजबूर हो जाएंगे। वीडियो में बढ़ने के लिए आपको तहे दिल से शुक्रिया। जब तक के लिए एक ही बात बोलेंगे, भारत माता की जय।